बड़ेवनिंग स्टुडेंट्स आज हम लोग फंटामेंटल ऑपरेशन जो हम लोग पिछली बात पढ़ा था पिछली लेक्चर में उसका हम लोग सेकेंड पार्ट करने जा रहे हैं और आजब पर यह चेटर एंडल जाएगा मैंने आपको पिछले नेक्चर में बताया था कि कैसे दो एल्जेबरिक एक्स्प्रेशन को जोड़ना है या फिर उसको घटाना आएगमीज एडिशन एंड सब्स्ट्रेक्शन यह दो चीज मैंने आपको बताया था आज में लोग पढ़ें इसका मैंटिप्लिकेशन और यह चीज याद रखेगा कि यह जो आज आप पढ़ने वाले हैं यह आपका जब तक कि आपका केरियर सेट नहीं हो जाता तब तक यह आपका पीछा छोड़ने वाला नहीं होगा है जाए आप कॉलेज लाइट में चले पढ़ें इसके लिए आपको हमेशा तयार रहा है दो चीज दियां में रखनी है कि इसमें सबसे पहले आपको चाहिए मैंटिप्लिकेशन करने में पेशेंस ठीक है बड़ा लंदी-लंदी मिला रागिए तो उसमें आपको पेशेंस रहे और दूसरी बात कि साइन का थ्यां कि इसमें जो माइनस प्लस हम लोग परते थे माइनस माइनस प्लस प्लस माइनस माइनस यह सब जो परते थे अब वो सारे चीज़ें यहां पर होगी क्योंकि मैंने बताता है addition, subtraction वैसा कुछ नहीं होता लेकिन multiplication में अब यह होगा तो चलिए अब हम लोग देखते हैं कि इस इसमें आखिर आपको मिले रहता है कि आपके chapter में फिर उसके बाद में आपके chapter के पिछ questions भी में solve में आपको करा लेगा तो चलिए आईए देखते हैं इसमें आपको तीन तरह का multiplication पढ़ना है सबसे पहले यह पढ़ना है कि एक algebraic expression आपको आपको number से multiply करना है let's suppose आपको दिया हुआ है कि multiply multiply 7x by 2 7x को 2 से multiply करना है इसमें एक चीज़ याद रखिएगा कि number को आप number से multiply कर दीजएगा और उसके ठीक bubble में जो भी इसमें variable रहेगा उसको आप रख दीज़ेगा चाहे हो x हो y हो z हो a b c कुछ भी रहेगा ठीक है तो अब जैसे इसको इसको multiply करना है तो 7x into 2 हो समझेगा कोई कि आप multiplication जब करते है आपको करना है पहले आपको करना है पहले आपको करना है तो 8 into 2 it means you have to write down 8 two times and you have to add it तो उसी तरीके से यहाँ 7x को हम two times को multiply करेंगे 7x और 7x रखे आपको add करना है that would be 14x तो इसमें होता है इस नम्बर को हम इस नम्बर से multiply कर देते है और जो भी variable है उसको हम अगर में रख देते है ठीक है उसी तरीके से आपको माल लिजाए यहाँ पार देता जाए कि इस variable को भी variable से multiply करता है ठीक है जैसे कि 7 into 2 हो गया 14 और x into y को हम लोग क्या लिखते है xy लिखता है xy का means x into y ठीक है तो यहाँ पर हम xy लिखतेंगे तो यह problem हमारा solve हो जाएगा ठीक तो यह को होगी प्लस वारी बात है अब आपको ध्यान में लिए रखना है कि यह negative और positive number जब multiply होगे तो क्या होगा इसके मैं आपको simple साथ इसका result क्या होगा minus होगा plus into plus करना है ठीक है तो यह हो जाएगा plus और minus है दोनों number तो फिर इसको अगर हम multiply करते हैं तो यह हो जाता है plus अब आजाता है कि पहले minus है और बाद में plus है तो फिर इसका result minus होगा तो इसको अगर आप याद नहीं रख पाते है plus minus होता है या minus minus plus होता है तो इसके लिए आप एक चीज़ याद रखेगा simply कि जब कर ये भी दो opposite number multiply होगा opposite sorry opposite sign जो भी multiply होगा चाहिए वो minus into minus हो और फिर प्लस into minus हो कोई भी हो ठीक है इसका result हमेशा minus ही आएगा और जब कर भी same symbol multiply हो whether it is plus और minus इसका result हमेशा plus ही आईगा ये चीज़ आप ख्यान में रखेज़ेगा ठीक है अब हम लोग परते है multiplication के हो कि किस किस तरीके के सवाल आपको मिलते हैं तो इस इसको उतार नहीं कि तुझा अब हम लोग दिखते हैं इसवे आपने questions को let's suppose आपके सामने है 3x into minus 4y तो सबसे पहले आपके कीजिए 3x into 4y कर पीजिए 3 into 4 12 होगया और x into y xy इसको तो हमने यहाँ पर लिखती है लेकिन अब यह देखें कि यहाँ पर कोई sign नहीं है means इसके आगे में क्या है प्लस sign शीपा होगा है और यहाँ पर minus है तो plus into minus क्या होता है मैंने आपको बता है कि जब को भीवी तो opposite sign अगर multiply होगा तो that would be minus तो इसके आगे माइनस रखेंगे that is your result ठीक है यह तो होगया think value आपके सामने अब इस तरीके का question आएगा ठीक है जो कि आपका third question होगा that would be let's suppose 2x plus 3y को हम multiply करते हैं आप लिजे 3 से इससे multiply करना है तो इसमें आप लोग को कुछ नहीं करना है बस इतना सा patience रखना जो बनी patience की बात की थी एक बार पहले आप इसको इससे multiply कर देंगे फिर उसके बाद आप इसको इससे multiply कर देंगे और sign को ध्यान में अठीक है जैसे 3 कॉम ने 2x से multiply किया तो 3 to 2 6 तो यह हो गया 6x उसके बाद फिर 3 कॉम ने 3y से multiply किया that would be 339 तो यह 9y होगा ठीक है अब sign की बाद रही तो यह दिखेंगे इसके साथ multiply हो रहा है यह भी plus, यह भी plus, यह भी plus, यह भी plus तो यह क्या हो गया plus का sign तो ने यहां बद plus हो रहा दिगा So that is your result 6x plus 9y ठीक है अब हम लोगों देखते है equation on Suppose आपके 2x minus 3y इसको आपको multiply करना है हमा लेजिए 5 से ठीक, तो फिर हम क्या करेंगे, सबसे पहले 5 को इससे multiply कर देंगे, फिर हम 5 को इससे multiply कर देंगे और sign को बहुत ध्यार में रख लगी, तो 5 पुझा 10x, ठीक है तो यह 10x हो गया, ठीक, sign plus है, plus into plus, plus हो गया, अब यहां पर 5 पुझा 15y लेकिन अब यह plus है और यह minus है, तो plus minus, minus होता है, multiplication में या रखिया है, चीज, चीज, अब लोगे, multiply करने, तो यहां पर फिर पीच में, minus का sign देंगे, that is your answer किया है, अब इसी तरीके का, कुछ question आपके सामने क्या आएगा, यह तो दिखे, variable का जब यहां पर कि माल लीजे, आपके पास, वो, binomial दिया हुआ है, इसके बाद फिर यहां पर, आपको, एक numeric 70 प्लाय करना है, अब यहां पर क्या करना है आपको, कि एक binomial, वो आपको, monomial से multiply करने के लिए दिया जाएगा, जैसे, suppose, यहां पर दिया हुआ है, 3x, plus 5y, into, 6x, इस से multiply करना है, 6x, अभी तक number से multiply करना है, अब यहां पर number और variable, दूदा आ जाए, ठीक है, अब इसको हम लोग दिखते है, क्या करना है, तो सबसे पहले हम लोग 6x को 3x से multiply करेंगे, और फिर 6x को हम लोग 5y से multiply करेंगे, sine चुकी सारा प्लस ही है, तो इसमें कोई जादा टैशन वाली बात नहीं है, तो 6x into 3x करते हैं, तो 6 3 है, 18, 18x into x होता है, तो x into x को हम लोग x square रिख सकते हैं, ठीक है, तो हम लोग इसको x square करते हैं, 18x square, इसका value होगा, और इसको हम लोग करते हैं, 6 into 5, that is 30, x into y, x, y, ठीक ना, अब यहाँ पार बात आते हैं साइन की, कि यह प्लस का साइन है, तो लोग रिख सकते हैं, यह आपना complete answer होगा, ठीक है, अब इसे तरीके से एक minus वाला हम लोग ले लेते हैं, let's suppose दिया वाला है, minus 3a plus 4b into a, 8x, इससे multiply करवा है, अब हम लोग क्या करेंगे, a3 जा, 24, तो minus 24, ax हो जाएगा, चुकि a into x, ठीक है, ax होगा, minus 24, ax, और 8x को हम लोग, 4b से multiply करेंगे, चुकि यह प्लस वाला है, जो तो plus sign देंगे, आपने, और 8 4 जा, 32bx, यह आपका solution होगा, अगर आप चाहें, तो 32bx minus 24 ax देंगे सकते हैं, ठीक है, दोनों condition में आपका सही ऐसा होगा, और पूरा नमल देगा, यह तो क्या है, इन दोनों का multiplication, अब आपको में थोड़ा सा और एक लेवल पर लेगी सकता हूं, वो से ताकि भूप में यह सवाल ना हो, लेकिन फेभी आप यह जान लीची, ठीक है, अब क्या करना है, अगें, मैंने बोला था, एक तो sign को ध्यान करना है, अब दूसरी बार, patience, तो patience क्या करना है, सबसे पहले देखिए, 4x से जब हम multiply करेंगे इन दोनों को, पहले 4x से, इसको इससे कर देंगे multiply, फिर इसको इससे multiply कर देंगे, sign को ध्यान दे रखेंगे, अब अगली बार क्या करना है, चुकि यह plus 3y है, तो इसको हम पहले इससे multiply करतेंगे, उसके बाद फिर इससे multiply करतेंगे, let's suppose इसको plus 3y नहीं, आप इसको minus 5y माण लेजी, अब देखिए सवाल बनाने में आपको मजा आएगा, दखिएगा, अब यह आपके book में इस certificate सवाल आएगा है, ठीक है, अगर आएगा भी, मतलब जो भी रहेगा इसमें सवाल, यह सवाल आप बनाने जाएगा, तो इसमें कोई भी सवाल आप बनाने जाएगा, समझेगा यहां से, तो सबसे पहले हम इस number को इससे multiply करें, ठीक है, तो 4x को 2x से पह 4x को हम 3y से multiply करते हैं, पहले sine करें लिए, यह plus है, यह minus है, sine को minus हो गया है, plus minus minus होता है multiplication में, अब हम लोग यहां कहते हैं, 4, 3, 12, x, y, चुकि x into y है, और यह 3, 4, 12, 12 हो गया, यह तो हो गया, इसका काम हो गया, अब अगले number को जब हम multiply करते हैं, ध्यान रखेगा, जब हम इ multiply कर रहे थे, इसके sine को भी देख रहते हैं और यहां बार जो हम इस서 multiply कर रहे थे, इसmind को भी देख रहते हैं हम दो, थीक, उसनी तरीके से जब हम माइनस 5y को 2x से किया, तो प्लस और माइनस, सबसे पहले माइनस हो गया, क्या रखियेगा, यह वाला साइन छोड़ना नहीं, माइनस प्लस, माइनस हो गया, 5y इंटो 2x, that is 10xy, 5y तो जा 10x इंटो y, 10xy, अब इस नंबर को इससे मल्टिप्लाइ करेंगे, तो माइनस 5y, माइन माइनस, माइनस, प्लस, उसके बाद फिर हम लोग क्या करते हैं, 5 तीजा 15y स्क्राइब, आप इस तरीके से भी लिख सकते हैं, या अगर आप चाहें, तो इसको थोड़ा सा और आगे एक स्टेप में ले जा सकते हैं, that is index square, और आप देखिए, यह माइनस 12xy और माइनस 10xy, दोलों एक ही चीज, मतलब एक ही तरीके का है, दिख रहा है, तो इसको हम लोग एक जगर कर सकते हैं, minus 12 और minus 10 कितना होता है, minus 22xy, अब यह मत बोल दिजाए कि सभी माइनस, माइनस, प्लस होता है, क्योंकि यहाँ पर हम लोग addition और subtraction वाला ही साकित आप देखिए, और addition में क सवाल लिए है, कि एक जैसा दिखें भी, और multiplication और addition में हम लोग को क्या difference करना है, वो चीज़ां समझ सेखें, तो 1210 कितना होगया, 22xy, चुकि यह दोनों minus में प्लस 15y², तो यह हो गया आपका आज का, जो complete में तरीका बताया, simply आप इसी तरीके जिस्कों बनाते चलिए, कही कोई दिखकत की बाद नहीं है, एक-दो सवाल में आपके book से भी ले रेता हूँ, जो कि आपके book में दिया रपा है, ठीक है, एक-एक आपका हर सवाल में उखाता चला जाता हूँ से, जो सबसे difficult सवाल होगा, जैसे कि, पहले में multiply, इसमें तो कोई भी number है, तो easy है, जैसे 7x square by minus 2, यानि 7x square को minus 2 से multiply करना है, यह plus है, यह minus है, simple होगया, minus multiply होके, 7 तुझा, 40x square, simple, उसके बाद फिर आपका, एक सवाल इसमें जो दिया हुगा है, minus 80x by minus 5y, इसको multiply करना है, देखे, minus minus, plus होगया, multiply, minus यहाँ पर multiply करना है, तो minus minus क्या होगया, plus होगया, 85, 400, और यहाँ बाद होगया, xy, तो यह plus नहीं भी लिखेगा, चलेगा, तो यह होगया, 400xy, आपका answer, उसके बाद फिर, एक question है आपका, second का sixth number, that is minus 70p, plus 18a by 2, simply वहीं चीज़ करना है, इसको number 2 से multiply करना है, अब तो आप लोग कर रहेंगे, minus 17p into 2, that is minus 34p, plus 36a, इसको आप लोग, 36a minus 34p गी लिख सकते हैं, कई कोई दिख कर वाले का, ठीक है, आप यह लिखे, यह लिखे, आपका number नहीं कठेगा, same भी लेगा उपको, और last time एक example ले ले लेता हूँ, जैसे यहां पर दिखावा है, 18x, plus 30y, by 7y, यह है आपका third question का seventh number, ठीक है, तो आपको simply ले करना है, 7y को आपको पहले 7 multiply करना है, कर देना है, 87, 126 होता है, xy, अब plus 37, 91, y square, जैकि y to y, y square होता, तो यह आपका answer होगा, एक लास्ट question में जाए पहले ताहूँ है, जैकि very very last question है, minus 2a, minus 3b, by minus 4a, इससे multiply करना है, ठीक है, इससे multiply करना है, अब देखेंगा, minus minus, पहले plus होगा, 2a into 4a, that is a, a square, 4 into 2a, a, 2a, a square, और minus minus plus वहीं गया है, अब इसको देखें, minus minus plus 3b into 4a, that is 12ab, बस, खतम, यानि कि वो जो last question मैंने बताया देखेंगा, यह सफसे difficult question होगा, इससे easy survey question है आपके chapter में, आप लोग इसको बनाएगे, ठीक है, और यह आपका fundamental operation का chapter आज close होता है, ठीक है, तो अगले दीन हम दो फिर नही chapter में जिसको पढ आपको बक्षा को मुझे भेज देजेगा, मैं वो lecture upload को देदूंगा, तो बस, आजके video में इतना ही, मिलते हैं फिर अग्रे video में, तब तक इस video को आप लोग लाइप कीजिए, शेयर जादा से जादा कीजिए, जितना जादा share कर सकते कीजिए, आप लोग शेयर बहुत कम क करेंगे, वीडियो हमारा upload होते ही, आपको notification चला जाएगा, कि QT Classes में एल नया वीडियो upload हो है, ठीक है? Thank you so much.